Hello everyone, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस छोटे से लेक्चर के माध्यम से हम आपके सिलेबस के बड़े ही इंपॉर्टेंट चैप्टर जो कि आपकी लाइट की यूनिट से है, जिसका नाम है प्रकाश की प्रकृति एवं परावर्तन, के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों को सॉल्व कराने वाले हैं। डियर स्टूडेंट्स, आपको हम बता दें कि प्रकाश की यूनिट जो चैलेंज बैच में मैंने स्टार्ट की थी, उसमें से जो फर्स्ट चैप्टर आपका है प्रकाश की प्रकृति एवं परावर्तन, उसकी थ्योरी को बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने आपको पढ़ाया है। I hope आप लोगों ने प्रीवियस लेक्चर को ज़रूर से ज़रूर देखा होगा, क्योंकि अगर आप लोगों ने उन लेक्चर को देखा होगा तभी ये क्वेश्चंस आपको समझ में आने वाले हैं। जितने भी क्वेश्चन आपके सामने लिखे हुए हैं, ये सभी के सभी क्वेश्चंस कभी न कभी आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। सो डियर स्टूडेंट्स, सभी के सभी क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक एक क्वेश्चन को आप लोग समझिएगा। और केवल आज के इस लेक्चर में पाँच ही क्वेश्चन कराने वाला हूँ, क्योंकि आपको लग रहा होगा कि मेरी आवाज़ ठीक नहीं है, लेकिन इसमें से कितना क्वेश्चन आपको आ रहा है ये मुझे ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। और प्रीवियस लेक्चर अगर आप लोगों में से किसी ने भी मिस किया है तो इस लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप उसको ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा। डियर स्टूडेंट्स, पहले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है, कोई मनुष्य समतल दर्पण की ओर 50 सेंटीमीटर की दूरी से 10 सेंटीमीटर प्रति सेकंड के वेग से चल रहा है। तीन सेकंड बाद मनुष्य और उसके प्रतिबिंब के बीच की दूरी होगी। ऑप्शन है 50 सेंटीमीटर, 60 सेंटीमीटर, 80 सेंटीमीटर और 40 सेंटीमीटर। डियर स्टूडेंट्स, इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, इसके लिए कुछ फैक्ट्स आपको पता होने चाहिए। जब हम समतल दर्पण के सामने खड़े होकर के अपना प्रतिबिंब देखते हैं या समतल दर्पण के सामने जब किसी भी रखी हुई वस्तु का प्रतिबिंब बनता है, तो जितनी दूरी पर वस्तु रखी होती है उतनी ही दूरी पर जाकर के प्रतिबिंब बनता है। ये समतल दर्पण का कंसेप्ट होता है। तो हमें पहले ये पता करना पड़ेगा कि जो वस्तु है वो समतल दर्पण से कितनी दूरी पर है। स्टार्टिंग में डियर स्टूडेंट्स, जो वस्तु है वो 50 सेंटीमीटर की दूरी पर थी, ये तो यहाँ पर क्लियर हो रहा है। उसके बाद वो वस्तु 10 सेंटीमीटर पर सेकंड की वेग से चल रही है, तीन सेकंड बाद कितना चली जाएगी ये पता कर लें हम लोग। देखो डियर स्टूडेंट्स क्या करेंगे, यहाँ पता कर लेंगे हम तीन सेकंड में चली गई दूरी, ध्यान देना, तीन सेकंड में चली गई दूरी, कितनी दूरी चलेगा वो, तीन गुणे हम लोग दस करेंगे तो हो जाएगा तीस सेंटीमीटर। कहने का मतलब ये है कि जो वस्तु दर्पण से 50 सेंटीमीटर की दूरी पर थी, अब वो 30 सेंटीमीटर और पास आ गई है, तो वस्तु की दूरी कितनी हो गई। देखिए ध्यान से, वस्तु की दूरी की अगर हम बात करें तो अब वस्तु की दूरी जो है बच्चों कितना सेंटीमीटर है, 20 सेंटीमीटर, क्योंकि वस्तु जो है वो दर्पण से कुल मिलाकर के 50 सेंटीमीटर की दूरी पर थी।
वस्तु दर्पण से कुल मिला के 50 सेंटीमीटर की दूरी पर थी। अब उसमें से वो 30 सेंटीमीटर उसके पास जा चुका है, तो अभी कितनी दूरी बची? केवल और केवल 20 अर्थात 20 सेंटीमीटर की दूरी यहाँ पर बची हुई है। अब आपको बताया कि जितनी दूरी पर वस्तु रखी होगी उतनी ही दूरी पर क्या बनेगा? प्रतिबिंब बनेगा। तो वस्तु की दूरी कितनी है? 20 है, तो प्रतिबिंब दर्पण से कितना दूर होगा? 20। तो कुल दूरी वस्तु और प्रतिबिंब के बीच की दूरी कितनी हो जाएगी? 40 सेंटीमीटर, क्योंकि यहाँ पे दर्पण है, प्रतिबिंब 20 सेंटीमीटर यहाँ है, वस्तु 20 सेंटीमीटर यहाँ है, तो टोटल 20 और 20 मिला करके कितना हो जाएगा? 40 सेंटीमीटर हो जाएगा। मीन्स ऑप्शन नंबर डी जो होगा डियर स्टूडेंट्स वो यहाँ पर क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह का कोई भी क्वेश्चन अगर मान लीजिए आपके एग्जाम में आता है तो आप इस लॉजिक को समझ लिए हैं तो आराम से आप लोग क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे, आपको कोई समस्या नहीं होगी। ठीक है ना, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अगर यदि समतल दर्पण को 10 अंश घुमा दिया जाए तो परावर्तित किरण घूमेगी। हमने थ्योरी में आपको पढ़ाया है कि अगर समतल दर्पण को थीटा कोण से घुमा दिया जाए, ध्यान दो डियर स्टूडेंट्स, अगर समतल दर्पण को थीटा कोण से घुमा दिया जाए तो जो परावर्तित किरण होती है, ध्यान देना, जो परावर्तित किरण होती है वो हमेशा डियर स्टूडेंट्स 2 थीटा कोण घूम जाती है। यहाँ पर थीटा की वैल्यू कितना दे रहा है? 10 डिग्री दे रहा है। इसने कहा है कि समतल दर्पण को 10 अंश से घुमाया जा रहा है तो परावर्तित किरण कितना घूमेगी? 2 थीटा, माने दो गुणे दस, इसका मतलब परावर्तित किरण जो है वो 20 अंश क्या होगी डियर स्टूडेंट्स? घूम जाएगी। क्लियर हो गई बातें ना। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि निम्नलिखित रंगों के प्रकाश में से किस रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है? निम्नलिखित रंगों के प्रकाश में से किस रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है? लाल रंग का, हरा रंग का, बैगनी का या पीला का? तो ये तो सबको पता होगा डियर स्टूडेंट्स कि बैगनी रंग का प्रकीर्णन माने बिखराव जो होता है वो सबसे अधिक होता है, इसलिए यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा। इसमें कौन सा, इसमें ऑप्शन नंबर ए करेक्ट था और इसमें ऑप्शन नंबर डी करेक्ट था। ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, लिखा है समतल दर्पण के सामने एक वस्तु 10 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी है। समतल दर्पण के सामने कौन सा दर्पण है? समतल दर्पण है, उसके सामने एक वस्तु कितनी दूरी पर रखी है? 10 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी है। दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी, दर्पण से जितनी दूरी पर वस्तु रखी है उतनी ही दूरी पर क्या बनेगा? प्रतिबिंब बनेगा। देखो दो तरीका है, जैसे कह रहा है समतल दर्पण के सामने वस्तु 10 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी है, अगर वस्तु और प्रतिबिंब के बीच की दूरी पूछता, वस्तु और प्रतिबिंब के बीच की दूरी पूछता तो हम 20 सेंटीमीटर बताते, लेकिन इसने प्रतिबिंब और दर्पण के बीच की दूरी को पूछा है, इसलिए केवल और केवल कितना होगा? 10 सेंटीमीटर ही हो जाएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जो होगा डियर स्टूडेंट्स वो क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ रही है बातें ना। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है किसी मनुष्य की लंबाई, ध्यान दो डियर स्टूडेंट, किसी मनुष्य की लंबाई 1.4 मीटर है, उसे अपना पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए, ध्यान दें, किसी मनुष्य की लंबाई 1.4 मीटर है, उसे अपना पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए दर्पण की कम से कम लंबाई होनी चाहिए। हमने आपको सिखाया था कि अगर कोई वस्तु, अगर कोई भी व्यक्ति अपना पूरा प्रतिबिंब देखना चाहता है, अगर कोई व्यक्ति अपना पूरा प्रतिबिंब देखना चाहता है तो समतल दर्पण की जो लंबाई होगी उसकी ऊंचाई की आधी होनी चाहिए कम से कम। उससे कम होगी तो वह अपना पूरा प्रतिबिंब वहाँ पर नहीं देख पाएगा। तो यहाँ पर जो व्यक्ति है, जो आदमी है, उस व्यक्ति की लंबाई कितनी या ऊंचाई कितनी दी गई है, इसकी दी गई है 1.4 मीटर, है ना। अब हमें इसी का आधा कर देना, एक दशमलव चार बटे दो कर देंगे तो जीरो दशमलव सात मीटर आ जाएगा। इसका मतलब ये है डियर स्टूडेंट्स कि उस दर्पण की जो मिनिमम ऊंचाई होनी चाहिए, मिनिमम जो लंबाई होनी चाहिए वो जीरो दशमलव सात मीटर होनी चाहिए। इससे कम अगर दर्पण की ऊंचाई होगी तो उस व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब उसमें नहीं आएगा। बातें समझ में आ रही हैं? तो डियर स्टूडेंट्स, थोड़ा सा हेल्थ सही नहीं होने के कारण मैं ज़्यादा लंबा लेक्चर इस समय आप लोगों को प्रोवाइड नहीं करा पा रहा हूँ, लेकिन इस लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में आपको दो इम्पॉर्टेंट लेक्चर का लिंक मिलेगा। एक इसके चैप्टर्स की जो थ्योरी है उसको आप लोग देख लीजिएगा, साथ ही साथ जो ट्रिग्नोमेट्री, Complete Trigonometry है वो मैंने एक ही लेक्चर में कवर किया है, उसको आप लोगों ने नहीं देखा होगा तो उसको देख लीजिएगा। बाकी कुछ इंपॉर्टेंट लेक्चर्स के डिस्क्रिप्शन में लिंक मैं दे दूंगा, आज आप उन लोग को देखिएगा। जल्द से जल्द आपका लेक्चर और अच्छे से कंटिन्यू होगा, बड़ा लेक्चर प्रोवाइड कराऊंगा। I hope आप हमारी फीलिंग को समझ पा रहे होंगे। तो ठीक है डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ, तब तक के लिए शानदार रहिए, मस्त रहिए और पढ़ते ज़रूर रहिए। All the best.